कहाँ है केजरीवाल, बताना जरा। इस सारी चीज में केजरीवाल के नजर आ रहा है, कहाँ है बताओ आप? दिल्ली सरकार को तो वोट दिया उन्होंने, जहांगीरपुरी वालों ने, तभी तो इतनी सीटें मिली हैं आपको हर जगह से। कहां हो तुम, गए क्या तुम, पूछा क्या तुमने, देखा क्या तुमने उनको? चीफ मिनिस्टर होके अगर ये क्या कुछ का हाथ में कुछ नहीं है, फिर इससे ज्यादा क्या? इतने तेरे से बढ़िया भैया चपरासी है, फिर आराम से वही काम कर लेगा, वही ज्यादा बढ़िया है। चीफ मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर होता है, नेता है वो, उसके साथ में इतने एमएलए हैं, उसके साथ में इतनी पब्लिक है, जहां खड़ा हो जाएगा हिम्मत नहीं है किसी भी सरकारी अधिकारी या कर्मचारी की कि कुछ भी अगेंस्ट में कर जाए। मिले तुम क्या कर रहे हो बताओ ना? तुम्हारी दिल्ली में सरकार है कि नहीं है? है ना, है आम आदमी पार्टी की सरकार, फिर क्या कर रहे हो तुम?
वो कहते हैं कि ना हमारे अंडर में पुलिस है, ना ही हमारे अंडर में।
अरे तुम्हारे अंडर में तो कुछ भी नहीं है, झुंझुना भी नहीं है बताने को, यूं कहो ना सीधी सी बात, तुम तो हो यार मेरे। अगर आपकी will power strong है, आपकी नीयत साफ है, लोगों के लिए काम करने की आपकी दृढ़ इच्छा शक्ति है, आपके पास कुछ होना कोई, आप खड़े हो जाइए, सब ठीक हो जाएगा।
अरविंद केजरीवाल से रिलेटेड सवाल अब लोग बाग पूछना चाह रहे हैं और मीडिया में इस बात की चर्चा भी बनी हुई है। सवाल सर ये है कि दिल्ली में पिछले कई सालों से एमसीडी भी है और पिछले कई सालों से दिल्ली में अरविंद केजरीवाल की सरकार भी है, तो फिर कैसे मतलब इस तरीके से अतिक्रमण बढ़ जाता है? क्या मतलब देख रेख में नहीं रहा होगा क्या है?
ये केजरीवाल किसकी बात कर रहे हो आप? केजरीवाल की, ये उसी का हिस्सा है भाई, RSS का ही आदमी तो है केजरीवाल। ये आम आदमी पार्टी जो है बीजेपी की ही तो बी टीम है, RSS की ही टीम है भाई। तो वो कुछ भी कहें कुछ भी करें, वो सब एक एक ही थैली के चट्टे बट्टे हैं, सब कुछ मिले हुए हैं अंदर से सारा सब कुछ। लोगों को मूर्ख बनाने के लिए अलग अलग ये बातें करते हैं, एक दूसरे के खिलाफ ये बातें करते हैं, अंदर से बिल्कुल एक हैं सब कुछ। और मैं ये बात बार बार समझा रहा हूं, अगर केजरीवाल चाहते तो क्या दिल्ली का दंगा हो जाता? वो नहीं होता किसी कीमत पर भी। जिस व्यक्ति को इतनी मजबूती के साथ में लोगों ने वोट दिया, जिसके साठ से ज्यादा जिसके विधायक हैं, वो व्यक्ति अगर खड़ा हो जाए कहीं आगे, मजाल किसी की हिम्मत हो जाए जो हिम्मत भी कर जाए दंगा करने की या गाली देने की या बदतमीजी करने की किसी भी तरीके, नहीं, घरों में बैठे रहे तो ये सारा सबको दंगा हुआ। इसी तरह से ये सारी की सारी चीजें सरकार अगर चाहे, कहां है केजरीवाल बताना जरा, इस सारी चीज में केजरीवाल के नजर आ रहा है, कहां है बताओ आप? भाई एमसीडी में नहीं है, चलो मान लिए दिल्ली में सरकार तो है तुम्हारी, दिल्ली सरकार को तो वोट दिया उन्होंने जहांगीरपुरी वालों ने, तभी तो इतनी सीटें मिली हैं आपको हर जगह से। कहां हो तुम, गए क्या तुम, पूछा क्या तुमने, देखा क्या तुमने उनको? इस बात के विषय में कोई कार्रवाई करी? कहां बताओ, मुझे तो दिख नहीं रही भाई, हो सकता आपको दिख रही हो। तो सब कहने वाली बातें हैं, सब मिले हुए लोग हैं। मरता गरीब है, उसी के मरने पर, उसकी कमजोरी पर, उसको तबाह करने पर राजनीति होती है और कुछ नहीं।
लेकिन केजरीवाल जी का साफ तौर पर यह कहना है कि जिसको गुंडागर्दी चाहिए वो उनको वोट दे दे, जिनको अस्पताल चाहिए, स्कूल चाहिए, वो केजरीवाल को वोट दे दे।
केजरीवाल का अपना रिकॉर्ड कैसा है वो सबको मालूम है। अभी विधानसभा में एक जो विधायक हैं, उन्होंने पूरी पोल पट्टी खोली है केजरीवाल की, कहाँ कितना जा रहा है और हो कितना रहा है, ये सारी चीजें एक एक करके एक एक पोल पट्टी खोली है। आप वीडियो देखिए, आपको सब सारी चीजें पता लग जाएंगी। ये है कहानी इनकी कथनी और करनी में। दोनों भाई, दोनों के दोनों RSS के लोग हैं, झूठ बोलने में माहिर हैं, लोगों को मूर्ख बनाने में माहिर हैं और यू टर्न लेने में माहिर हैं।
सर
कह कुछ भी देते हैं, करते कुछ नहीं है।
सर दिल्ली में पिछले कई सालों से आम आदमी पार्टी की सरकार है, तो क्या हाथों में कुछ भी नहीं है? जब भी कुछ होता पल्ला झाड़ लेने से।
ऐसा कुछ भी नहीं है। जो नेता होता है उसके पास भतेरी ताकत होती है, पब्लिक उसके साथ में होती है। चीफ मिनिस्टर है वो कोई ऐसे थोड़ी है क्या भाई? चीफ मिनिस्टर है वो, चीफ मिनिस्टर होके अगर ये क्या उसका हाथ में कुछ नहीं है, फिर इससे ज्यादा क्या? इतने तेरे से बढ़िया भैया चपरासी है, फिर आराम से वही काम कर लेगा, वही ज्यादा बढ़िया है। ये सब कहने की बातें हैं, लोगों को मूर्ख बनाने वाली बातें हैं, लोगों को गुमराह करने वाली बातें हैं। चीफ मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर होता है, नेता है वो, उसके साथ में इतने एमएलए हैं, उसके साथ में इतनी पब्लिक है, जहां खड़ा हो जाएगा हिम्मत नहीं है किसी भी सरकारी अधिकारी या कर्मचारी की कि कुछ भी अगेंस्ट में कर जाए। पर करो तब ना, क्योंकि अंदर से तो मिली भी कहते टूट रही है, टूटने दे भाई, जब सब कुछ टूट जाएगा, सब बर्बाद हो जाएगा, तब जाके मैं भी कह दूंगा भैया हाँ गुंडे को अगर साथ देना तो उन्हें दे देना, ठीक करना तो मुझे दे देना। राजनीति
लेकिन उनके नेता तो बार बार बीजेपी पे ही आरोप लगा रहे हैं कि सब कुछ इन्हीं के देख रेख में हो रहा है।
वो सब कुछ भैया सब बीजेपी की देखरेख में तो हो ही रहा है, इसमें कहां शक है। लेकिन वो अंदर से सारे के सारे मिले, तुम क्या कर रहे हो बताओ ना? तुम्हारी दिल्ली में सरकार है कि नहीं है? है ना, है आम आदमी पार्टी की सरकार, फिर क्या कर रहे हो तुम?
वो कहते हैं कि ना हमारे अंडर में पुलिस है, ना ही हमारे अंडर में कुछ।
अरे तुम्हारे अंडर में तो कुछ भी नहीं है, झुंझुना भी नहीं है बताने को, यूं कहो ना सीधी सी बात, तुम तो हो यार मेरे, तुम्हारे साथ में इतने विधायक, फिर बात कर रहा हूं, विधायक हैं, पब्लिक है, पूरी दिल्ली तुम्हारे साथ में है, फिर भी कह रहे हो मेरे साथ में नहीं है। क्या होना चाहिए? क्या तुम्हारे हाथ में क्या दे दें, क्या करके क्या कर लोगे तुम? ये सब बेकार की बातें कि मेरे हाथ में कुछ नहीं है। अगर आपकी will power strong है, आपकी नीयत साफ है, लोगों के लिए काम करने की आपकी दृढ़ इच्छा शक्ति है, आपके पास कुछ होना कोई, आप खड़े हो जाइए, सब ठीक हो जाएगा। लेकिन आप नहीं चाहते हैं, अंदर से आप चाहते हैं सब तबाह हो जाए, क्या दिक्कत है?